हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे क्रोनी कैपिटलिज्म के बारे में, यानी याराना पूंजीवाद। इसका शाब्दिक अर्थ है याराना पूंजीवाद। यह समस्या विकसित देशों की तुलना में विकासशील देशों में ज़्यादा है, डेवलपिंग डेवलपिंग कंट्रीज में, क्योंकि विकासशील देशों में इकोनॉमिक ग्रोथ की गुंजाइश ज़्यादा होती है। विकासशील देशों को ढेर सारी इकोनॉमिक ग्रोथ करनी है और संरचना का निर्माण करना है, उद्योग लगाने हैं और पूंजी उत्पन्न करना है, पूंजी निर्माण करना है। अतः स्वाभाविक रूप से विकासशील देशों में आर्थिक गतिविधियाँ विकसित देशों से ज़्यादा होंगी। यह क्रोनी कैपिटलिज्म नकारात्मक अर्थ में प्रयुक्त होता है। यह दोस्ती गलत कामों के लिए होती है। यह दोस्ती सामान्यतः राजनीतिज्ञों और व्यापारियों के मध्य होती है। एक तरह से यह राजनीतिज्ञों और पूंजीपतियों के बीच गठबंधन है। सरकार के पास शक्तियाँ होती हैं, वह आर्थिक नीति और बजट तैयार करती है, वो जिसे चाहे ठेका दे सकती है। प्राकृतिक संसाधनों पर उसका अधिकार होता है, लाइसेंस का अधिकार सरकार के पास है, अतः सरकार किसी उद्योगपति को ऊंचाइयों तक पहुँचा सकती है। क्रोनी कैपिटलिज्म आर्थिक प्रतिस्पर्धा का गला घोंट देता है। राजनीतिज्ञ उन्हें सपोर्ट देते हैं, सरकार का सपोर्ट, नीतियों का सपोर्ट, कानून का सपोर्ट आदि। यह एक प्रकार से साइलेंट सपोर्ट होता है। इस कारण पूंजीपति समृद्ध होते चले जाते हैं और अब उन्हें न किसी प्रतिस्पर्धा की ज़रूरत है, न इनोवेशन की, न गुणवत्ता की, क्योंकि उन्हें सरकार का या राजनीतिज्ञों का सपोर्ट मिलता रहता है। इसी कारण पूंजी का केंद्रीकरण कुछ लोगों तक सीमित होता जाता है। भारत के संदर्भ में इसमें नौकरशाही भी शामिल हो जाती है। अतः भारत में क्रोनी कैपिटलिज्म में तीन वर्ग हैं, राजनेता, पूंजीपति और नौकरशाह। तीनों मिलकर अपने अपने लिए काम करते हैं। पूंजीपति राजनीतिज्ञों को चुनाव में पैसे से सपोर्ट करते हैं और राजनीतिज्ञ चुनाव जीतने पर उनको सपोर्ट करते हैं और नौकरशाह भी इस बीच शामिल होते हैं। तो इस प्रकार यह जानकारी क्रोनी कैपिटलिज्म के बारे में और भारत के संदर्भ में यह क्या है। Thank you.